हेलो फ्रेंड्स, आप लोगों को Study Syllabus में स्वागत है। मेरे प्यारे भाइयों, आज मैं आप लोगों के लिए मैं इतना इम्पोर्टेंट लाया हूँ खबर जो आप लोग सुन करके एकदम हो जाइएगा हबर हबर। तो सुनिए, सबसे पहले नंबर बात मैं जो कहने जा रहा हूँ उसको बात, इंटर स्क्रूटनी के लिए कल से करे ऑनलाइन आवेदन। सात पाँच दो हज़ार बीस हाजीपुर प्रभात खबर के अनुसार पन पच्चीस मई तक हो सकेगा ऑनलाइन आवेदन। कहाँ पर करना होगा सो ध्यान में रखिएगा। इधर देखिए, इधर इस प्रकार वाला पर इधर देखिए, देख रहे हैं ना, हाँ इस प्रकार करना होगा आवेदन। तो सुनिए, डायरेक्टली आवेदन पर बोर्ड ने बताया कि आवेदन के लिए website Bihar board online Bihar government in पर apply apply for scrutiny annual intermediate examination 2020 link पर क्लिक करना होगा। जिसके बाद एक नया पेज खुलेगा। इस पेज पर रोल कोड, रोल नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर अंकित करते हुए रजिस्टर कर सकेंगे। इसके बाद स्क्रूटनी एप्लीकेशन आईडी नंबर प्रदर्शित होगा। इस आवेदन <clears throat> समझ रहे हैं ना, हाँ, इस आवेदन संख्या को विद्यार्थी भविष्य में उपयोग के लिए सुरक्षित रख लेंगे। एप्लीकेशन आईडी नंबर और रजिस्ट्रेशन नंबर का प्रयोग का प्रयोग अब इधर देखिए, प्रयोग अब सुनिए, अब इधर ध्यान से सुनिए। बिहार बोर्ड इंटर वार्षिक परीक्षा 2020 रिजल्ट या मार्क्स से असंतुष्ट स्टूडेंट स्क्रूटनी के लिए 8 से 25 मई तक आवेदन कर सकते हैं। बोर्ड ने अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया कि परीक्षा यदि किसी एक या सभी विषयों में मिले अंक से असंतुष्ट नहीं है तो वे संबंधित विषय के उत्तर पुस्तिका की स्क्रूटनी के लिए बोर्ड की वेबसाइट बिहार बोर्ड ऑनलाइन, समझ रहे हैं ना, हाँ, इसी पर एकदम आठ से आठ से पच्चीस मई तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इसके लिए आवेदन के समय प्रति विषय सत्तर रुपये शुल्क लगेगा। सत्तर रुपया से कोई बेसी लेगा ना मेरे भैया तो नहीं दीजिएगा। हाँ, पच्चीस मार्च को जारी हुआ था, तो ध्यान में रखिएगा और इसको जितना हो सके उतना शेयर कीजिएगा। आप लोगों से यही निवेदन है। और मन करे तो एगो लाइक दबा दीजिएगा और न मन करे तो छोड़ दीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए इतना ही पर बेस्ट ऑफ लक, पास होते रहिए। जय हिंद, जय भारत।